दोस्तों बच्पन में रामायन तो हर किसी ने देखा होगा और लॉगडाउन में भी ये सीरियल आज तक का सबसे जादा देखे जाने वाला सीरियल था लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि हमारी पृत्वी पर आज भी ऐसे कई सबूत हैं ऐसी कई जगहें हैं जिससे ये पता चलता है कि सच में रामायन की गथा हमारी धर्ती पर गठित हो चुकी है आज की इस वीडियो में हम आपको उनी सबूतों के बारे में बताएंगे दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों रामायन की ये बात तो आपको यादी होगी जब हनुमान जी सीता माता की खोज करने लगे और वो खोजते खोजते शिरी लंका पहुँच गए लेकिन वहाँ पहुँच कर उन्हें किसी कारण अपना विशाहल रूप धारंग करना पड़ा और इस वज़ा से उनके पैरों के निशान वहाँ पत्थर पर जम गए अब कई लोग तो इसका यकीन नहीं करते लेकिन आपको बता दे कि शिरी लंका में आज भी चट्टानी पत्थरों पर वहाँ हनुमान जी के पैरों के निशान दिखाई देते हैं नमबर टू दोस्तों रामाइन के हिसाफ से जब सीता माता का हरन हुआ तभ सीता माता की खोश शुरू हो गई और इसी बीच राम जी की मुलाकाथ हनुमान जी से हुई और हनुमान जी हर रोज शिरी राम की एक जगा पर परतीक्षा किया करते थे और आज उसी जगा को हनुमान गड़ी के नाम से जाना जाता है जहां पर हनुमान जी का बहुत बड़ा मंदिर है दोस्तों जब रावन सीता माता को लंका में लेकर गया तब अशोक वाटिका से पहले रावन सीता माता को एक गुफा में लेकर गया नमबर चार जब शिरी राम को सीता जी का पता चला कि वो कहां पर कैद है तो वो हरुमान जी और बाकी सेना के साथ शिरी लंका के रास्ते निकल पड़े लेकिन वो बीच में विशाल समुंदर को देखकर वहीं पर रूख गए अब इसके बाद उनकी सेना ने चटानी पत्थ पत्थरों पर राम जी का नाम लिखा और उसे पानी में फेकने लगे पत्थर पानी में तैर रहे थे और इसके बाद उनकी सेना ने शिरी लंका तक पुल बनाया जिसे आज हम राम सेतू के नाम से जानते हैं नमबर पाँच जिन पत्थरों से रामसेतु पुल का निर्मान हुआ वो पत्थर आज भी वहीं पर मौजूद है और जब इन पत्थरों पर रिसर्च करी गई तो पता चला कि ये पत्थर रामायन युक के ही पत्थर है रामायन में वैसे दोस्तों आपने ये भी पढ़ा कि लक्षमन मूर्शित हो गए थे और उस वक्त हनुमान जी संजीवनी भूटी लेने हिमाल्या गए और वो पूरा का पूरा पहाड़ी उठा कर ले आये थे दोस्तो जो संजीवनी भूटी का पहाड हनुमान जी शिरी लंका लेकर गए जो की एक बहुती विशाल पहाड था और उसे आज द्रोना गिदी परवत के नाम से जाना जाता है आज भी वो शिरी लंका में ही मौजूद है और तो और दोस्तो जब साइंटिस्ट ने इस पर वही जड़ी बूटियां है जो की सिर्फ हिमाल्या परवत पर ही पाई जाती है और इस बास से रिसर्चस भी हैरान है नमबर साथ दोस्तो जब रावन सीता माता को हरन करके ले जा रहे थे तबी जटायू ने रावन को रोकने की कोशिश करी और वो अपनी इस कोशिश म सफल ना हो पाया और रावन ने जटायू को मार गिराया और जटायू जहां पर गिरे थे आज उस जगा को लिपाक्षी टेंपल के नाम से जाना जाता है और यहां पर ऐसे ऐसे सबूत है जो की आपको बताएंगे की सच में जटायू इसी जगा पर गिरे थे नमबर आठ द सीता माता एक विरिक्ष के नीचे बैठी रहती थी लेकिन दोस्तों आप हैरान हो जाएंगे कि अशोक वाटिका का वो विरिक्ष आज भी शिरी लंका में मौजूद है दोस्तों कहा जाता है कि रावन अपनी लंका की सुरक्षा बड़े बड़े हाथियों से कराता था और शिरी लंका में भी कई ऐसे बड़े बड़े हाथियों के जीवांश मिले जिसे देखकर सब को यकीन हो गया कि रमाइन की गता सच में रियल थी दोस्तों ये तो आपको पता होगा कि हनुमान जी ने अपनी पूस से फूरी की फूरी लंका ही जला डाली थी और शिरी लंका में एक ऐसी जगा पर काली मिट्टी पाई जाती है जिससे ये पता चलता है कि आज से बहुत साल पहले यहां बहुत खतनाक आग लगी थी दोस्तों भगवान राम की तरह ही रावन भी भगवान शिव का बहुत बड़ा भक्त था और रावन ने उनकी भक्ती के लिए भगवान शिव का एक मंदिर बनवाया जिसे कल्या नेश्वन मंदिर कहा जाता है और इस मंदिर में भगवान राम की तरह रावन की भी मूर्ति करना ना भूले